नमस्कार दोस्तों, Reet exam SR group में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। आज हम देखने वाले हैं मित्रों सामाजिक विज्ञान जो आपके Ncert और Rpsc की बुक हैं, उनमें से जो आपका पहला अध्याय दे रखा है हमारा ब्रह्मांड, वो पढ़ने वाले हैं। अच्छे से पढ़ेंगे। Ncert और Rpsc की बुक है, आपको पता है Reet पात्रता एग्जाम आपने दी है तो उसमें देखा होगा आपने कि गाइडों में से और जो आपकी कोचिंग संस्थानों में से बताए गए क्वेश्चन हैं उनमें से बहुत ही कम आए हैं। लगभग क्वेश्चन किस में से पुटअप किए गए हैं, Ncert और Rpsc की बुक से। इसलिए आपको पता होगा कि Rpsc और Ncert की बुक आपको अगर आगामी एग्ज़ाम पास करनी है तो इनको अच्छे से पढ़ना होगा। तो इसीलिए हम लेकर आए हैं आपके लिए आज से लगातार एक या दो वीडियो, छोटे-छोटे लेसन हैं मित्रों, आसानी से हो जाएंगे, एक दो चैप्टर रोज़ पढ़ेंगे, तो इसलिए रोज़ आप हमारे साथ में बने रहें और इन चैप्टरों का अध्ययन करें, जिससे आगामी प्रतियोगिता में आपको अच्छे से सफलता मिल सके। Ncert तो मित्रों आपको पढ़नी होगी, अगर एग्ज़ाम फाइट करना है, क्लियर करना है तो Ncert बुक्स आपको पढ़नी ही होंगी। गाइड से काम चलने वाला नहीं है, ना ही कोचिंग संस्थानों में। कोचिंग संस्थानों में आपको पता है बताया कुछ जाता है लेकिन आते कुछ ही और ही हैं और वहाँ पर सब फेल हो जाते हैं। सिर्फ और सिर्फ पास होती हैं तो आपकी Ncert और Rpsc की बुक है। आपने हमारे चैनल को अभी तक अगर सब्सक्राइब नहीं किया है मित्रों तो सब्सक्राइब कर लें, जिससे आने वाले प्रत्येक वीडियो के नोटिफिकेशन आपको लगातार मिलते रहें और आप इन टॉपिकों का आनंद ले सकें। और आज इसी क्रम में आपका सामाजिक विज्ञान विषय कक्षा 6 का पहला चैप्टर या अध्याय 1 रहेगा हमारा ब्रह्मांड। तो देखते हैं मित्रों इसमें क्या दे रखा है। पहला चैप्टर, चैप्टर है आपका हमारा ब्रह्मांड। हमारी पृथ्वी के चारों ओर अनंत अंतरिक्ष व्याप्त है। हमारी पृथ्वी के चारों ओर, ये मान लीजिए आपकी पृथ्वी है, इसके चारों ओर क्या है आपका अनंत अंतरिक्ष है, यानी अनंत का मतलब जिसकी कोई सीमा नहीं है, वो अंतरिक्ष आपके पृथ्वी के चारों ओर व्याप्त है या फैला हुआ है। दिन के समय सूर्य की रोशनी के कारण हमें यह प्राय हल्का नीला दिखाई देता है। सूर्य की रोशनी के कारण क्या दिखाई देता है? हल्का नीला दिखाई देता है। किंतु रात्रि के समय यही आकाश हमें अनगिनत टिमटिमाते तारों से भरा दिखाई देता है और रात्रि में आकाश के इस अद्भुत दृश्य से हमारे मन में कई प्रश्न खड़े होते हैं। हम सोचने लगते हैं कि यह चमकदार पिंड क्या हैं, हमसे कितने दूर हैं, किस चीज़ से बने हुए हैं और चमकते क्यों हैं। तो मित्रों ये प्रश्न आपके माइंड में ज़रूर आते होंगे, दिमाग में आते होंगे। जब भी आप खुले आसमान को रात के समय में देखते हैं तो आपको ये चमकते हुए सितारे दिखाई देते हैं, तो आप सोचते होंगे कि ये सितारे चमकते क्यों हैं, इतने हमसे दूर क्यों हैं।
और किससे बने हुए हैं, किस चीज़ से बने हुए हैं और क्यों चमकते हैं, ये सारे क्वेश्चन आपके माइंड में चलते रहते हैं। तो देखिए क्या दे रखा आगे, मानव आदिकाल से इन रहस्यपूर्ण सवालों के हल ढूंढने में लगा है। आदिकाल यानी पुराने समय से। इस अध्याय में हम इन सभी सवालों का जवाब जानने का प्रयास करेंगे। ये जितने भी सवाल हैं कि चमकदार पिंड क्या हैं, हमसे कितने दूर हैं, किस चीज़ से बने हुए हैं और चमकते क्यों हैं, आदि सवालों का जा-, जानने के लिए ये जो चैप्टर है आपका हमारा ब्रह्मांड, इसको हम अच्छे से पढ़ने वाले हैं। तो देखते हैं इसमें क्या दे रखा आगे। ये देखिए मित्रों, प्राचीन काल से आसमान में दिखाई देने वाले तारों के विभिन्न समूहों को तारामंडल, नक्षत्र मंडल या अन्य कई नामों से जाना जाता रहा है। तो ये आपकी परिभाषा बनती है, एक अंडर-, अंडरलाइन कर सकते हैं इसको, कॉपी में आप लिख सकते हैं, नोट कर सकते हैं कि प्राचीन काल से आसमान में दिखाई देने वाले तारों के विभिन्न समूहों को, जो पुराने समय से तारों के विभिन्न समूह दिखाई दे रहे हैं, इन समूहों को क्या कहते हैं? तारामंडल या नक्षत्र मंडल, या अन्य कई देशों में इनके नाम क्या हो सकते हैं, अलग हो सकते हैं, लेकिन अपने यहाँ पर क्या बोला जाता है इनको? तारामंडल या नक्षत्र मंडल कहा जाता है। तो ये परिभाषा आपके समझ में आ गई होगी कि जो ग्रुप में या समूह में अनेक प्रकार के तारे हमें दिखाई देते हैं, इसको ही हम क्या बोलते हैं, नक्षत्र मंडल या तारामंडल कहा जाता है। आगे देखिए, इन तारों के समूह को विभिन्न देशों में उनकी मान्यताओं एवं समूह के आधार पर विभिन्न नाम दिए गए हैं। भारत में आसमान में दिखने वाले सात तारों के समूह को क्या कहते हैं, सप्तऋषि मंडल कहते हैं। तो डायग्राम में ये दिखा रखा है मित्रों, देखिए इसको, ये सात तारों का समूह है, भारत के आसमान में दिखाई देता है, इसको क्या कहते हैं, सप्तऋषि मंडल या, या क्या कहते हैं, अरसा मेजर भी इसको बोला जाता है, सप्तऋषि तारामंडल। तो इसको ध्यान में रखें, सात तारों का समूह है ये। प्राचीन जनमानस में यह मान्यता है कि ये सात तारे महान ज्ञानी ऋषि हैं, यानी प्राचीन जनमानस यानी पुराने जमे समय के जो लोग थे वो ये सोचते थे कि ये सारे तारे जितने भी हैं महान ज्ञानी ऋषि हैं, जो अपने अलौकिक ज्ञान से पृथ्वी को क्या कर रहे हैं, आलोकित करते हैं। तो ये, ये पुराने समय के लोगों की ऐसी मान्यताएं थी, धारणाएं थी, वो इस प्रकार से सोचते थे कि ये जितने तारे हैं, सात तारों का समूह है या अन्य तारों के समूह हैं, ये क्या हैं, ज्ञानी ऋषि हैं, और वो अपने अलौकिक ज्ञान से पृथ्वी को आलोकित या प्रकाशमान कर रहे हैं। साथ ही भारत के कई भागों में इन तारों के समूह में सम्मिलित चार तारों को क्या कहते हैं, चार पाई कहते हैं। ये जो चार तारे हैं मित्रों, एक दो और तीन चार, ये चार तारे हैं, इनको सम्मिलित रूप से क्या कहते हैं भारत में, चार पाई कहते हैं इनको। इनको क्या कहा गया है, चार पाई कहा गया है। फ्रांस में इसे सोसपेन, फ्रांस जो देश है आपका, उसमें क्या बोला जाता है, सोसपेन या हत्ते वाली डेगची। अब डेगची नहीं जानते होंगे आप, जैसे ये आपका मटका है, यह आपका मटका है, इसका तो जो मुख होता है, मुख वाला भाग ये थोड़ा छोटा होता है, लेकिन ग्रामीण क्षेत्रों में जो पात्र लेते हैं काम में स्टील के हों या आपके अन्य कोई धातु के हों या मिट्टी के भी हो सकते हैं, तो उनको क्या बोला जाता है, उनको बोला जाता है डेगची। उनका थोड़ा सा ये मुख्य भाग क्या होता है, चौड़ा होता है, घड़े की अपेक्षा चौड़ा होता है, तो उनको डेगची बोलते हैं। तो यहाँ पर देखो इस आकृति को, जैसे ये इस प्रकार से चार तारे हो गए और ये तीन तारे आपके इस प्रकार से लगे हुए हैं, इनको जब मिलाया जाता है इस प्रकार से तो ये आपकी आकृति बनती है एक डेगची वाली सी। किस किसकी आकृति बनती है, ये डेगची वाली सी आकृति बनती है। इस प्रकार से लगता है कि ये डेगची है। और कौन सी डेगची, हत्ते वाली। ये हत्ता हो गया आपका, ये डेगची हो गई इस प्रकार से। तो फ्रांस में इसे क्या बोलते हैं, सॉस पेन बोलते हैं, हत्ते वाली डेगची भी इसको बोला जाता है। और भारत में क्या बोलते हैं, इन चार तारों को चार पाई कहते हैं। ब्रिटेन में इसे खेत जुताई वाला हल कहा जाता है और यूनान में इसे स्मॉल बियर के नाम से जाना जाता है। तो ये याद रखने हैं आपको, फ्रांस में इसे सॉस पेन, ब्रिटेन में इसे खेत जुताई वाला हल और यूनान में इसे क्या बोलते हैं, स्मॉल बियर। बियर का मतलब भालू, स्मॉल बियर। ये देखो, ये तो आपका बड़ा भालू हो गया, बिग बियर हो गया। और इसके अंदर ये सात तारों का समूह है, तो इसको क्या मान लिया गया, स्मॉल बियर इसको कहा गया। किस में कहा गया, यूनान में कहा गया, ब्रिटेन में खेत जुताई वाला हल कहा गया और फ्रांस में सॉस पेन कहा गया। चार तारों के समूह को भारत में क्या कहा गया, चार पाई। तो ये सारे शब्द आपके ध्यान में रहने चाहिए। जो अरसा मेजर या ग्रेट बियर का भाग है, ये जो स्मॉल बियर है आपका, ये जो स्मॉल बियर है, ये अरसा मेजर, ये पूरा भालू दिखा रखा है, इसका एक क्या है, छोटा सा भाग है, इसको बोला गया है, बड़े वाले को बोला गया ग्रेट बियर और इसको बोला गया है स्मॉल बियर। तो ये आपको ध्यान में रखना है मित्रों सब। यहाँ से ही कहीं से भी अगला एग्जामिनर है वो क्वेश्चन बना सकता है, उसको कोई रोकने वाला नहीं है। बस क्या होना चाहिए, सिलेबस में होना चाहिए मैटर। आगे देखते हैं, छोटे छोटे लेसन है मित्रों, ज़्यादा बड़े नहीं हैं, आसानी से आपके कवर हो जाएंगे। प्राचीन समय में मानव के पास आधुनिक तकनीक नहीं होने के कारण आसमान को अपलक आंखों से देखने के अलावा कोई साधन नहीं था। इसलिए इन चमकदार सितारों को जानने पहचानने के लिए उसने इनको विभिन्न नाम दिए एवं स्थानीय कहानियों की रचना की। प्राचीन समय की या पुराने समय की बात करें मित्रों, उस समय या आपके दूरबीन वगैरह इस प्रकार की सुविधाएं नहीं थी कि दूरबीन से आसमान को, खुले आसमान को देखा जाए। उस समय एक ही साधन था मनुष्य के पास में, वो थे आपके अपलक आंखें। आंखों के द्वारा जो चमकते हुए सितारे हैं उनको देखा जाता था, उनको पहचाना जाता था, अनेक प्रकार की कहानियों की रचना उस पर की जाती थी।
आगे देखो, प्राचीन समय में अधिकांश मानव जातियां कृषि एवं पशुपालन पर निर्भर थी, इसलिए इन तारों के समूह में उसे जिस पशु या पक्षी की आकृति नजर आती थी उस तारा समूह को उसी पशु या पक्षी का नाम दे दिया जाता था। जैसे ये तारों का कोई समूह देखा और अगर ये तारों का समूह किसी पशु पक्षी से मिलता है इसकी आकृति, तो उसी पशु या पक्षी के नाम के आधार पर उसको नाम दे दिया जाता था। जैसे इसका नाम हाथी दे दिया, किसी का बतख दे दिया, बतख किसी आकृति मिल रही है तो उसको बतख नाम दे दिया। इस प्रकार से पुराने समय के जो लोग थे वो तारों के समूह को अपनी आंखों से देख करके पशु पक्षियों आदि के नाम पर उनको नाम दे दिया करते थे। इन तारों के समूह या सप्तऋषि का संसार में पौराणिक काल से यानी पुराने काल से महत्वपूर्ण स्थान रहा है। रात्रि के समय में लोग तारों की स्थिति से दिशाओं का निर्धारण कर ले लेते थे। पुराने समय में जो लोग होते थे वो रात्रि के समय में तारों को देखते और उनसे दिशाओं को जानने के लिए भी उनको काम में लेते। भारतीय मान्यता अनुसार ध्रुव तारे से उत्तर दिशा का सटीक निर्धारण किया जाता रहा है। तो ये यहाँ पर क्वेश्चन बनता है कि ध्रुव तारा की ध्रुव तारे के द्वारा कौन सी दिशा का निर्धारण किया जाता था पुराने समय में, तो आपका आंसर क्या होगा? उत्तर दिशा। ध्रुव तारे के द्वारा कौन सी दिशा का निर्धारण किया जाता था? उत्तर दिशा का। ध्रुव तारा हमेशा एक ही स्थान पर स्थिर रहता है। इसकी स्थिति को जानने के लिए सात तारों के समूह के दो तारों को, ये आपके सात तारे थे मित्रों, इस प्रकार से सात तारे आपने भी देखा, हत्ते वाली डेगची, इनको कई नाम दिए गए अपने द्वारा। तो इन्हीं में से क्या कहा गया है, इन सात तारों के समूह के दो तारों को, आगे देखते हैं इसको, तारों को एक काल्पनिक रेखा से रेखा से जोड़ते हुए आगे बढ़ाते हैं तो वह उत्तरी ध्रुव पर स्थित ध्रुव तारे को जोड़ती है। जैसे ये सात तारे हैं और इन दो तारों को, ये दो तारे हैं आपके, ये दो तारे हैं, इनको जोड़ते हुए एक काल्पनिक रेखा आगे की तरफ बढ़ाते हैं तो ये आपकी कौन सी कौन से तारे की तरफ जाती है? ध्रुव तारे की तरफ जाती है। तो इससे भी कुछ आइडिया उनके बारे में सोच सकते हैं, ध्रुव तारे के बारे में पता लगा सकते हैं। ये दो तारे यहाँ से काल्पनिक रेखाएं खींचते हैं, आगे की तरफ बढ़ाते हैं, तो ये आगे जा कर के किस तारे की तरफ जाते हैं? ध्रुव तारे की ओर संकेत करते हैं। पारंपरिक किस्से कहानियाँ काल्पनिक थी, यानी सिर्फ कल्पना मात्र थी, इसलिए इन्हें मिथक कहते हैं। मिथक का मतलब होता है झूठापन, जिसमें झूठ हो। तो कल्पना करते थे कि ये इस प्रकार का हो सकता है और बाकी कोई सच्चाई उनमें नहीं थी। देश विदेश की कुछ पारंपरिक कहानियों में से भारत में प्रचलित एक कहानी पौराणिक मान्य मान्यताओं के अनुसार है, जो ध्रुव तारे के बारे में है। तो इन्हीं में से कुछ कहानियों में से एक कहानी यहाँ पर दी गई आपकी ध्रुव तारे की कहानी। तो इसको देखते हैं मित्रों किस प्रकार से ये कहानी है।
तो ध्रुव तारे की कहानी देखते हैं मित्रों। पोल स्टार को हिंदू धर्म ग्रंथों के अनुसार ध्रुव तारा कहा जाता है। पोल स्टार, पोल स्टार भी ध्रुव तारे को बोला जाता है। और हिंदू धर्म ग्रंथों के अनुसार इसको क्या कहा जाता है? ध्रुव तारा कहा जाता है। और ध्रुव का शाब्दिक अर्थ है अटल या स्थिर, अटल या स्थिर, जो एक ही जगह पर क्या रहे, स्थिर रहे, अटल रहे। ध्रुव तारे के बारे में एक पौराणिक कहानी है, पुरानी कहानी है। ध्रुव नामक बालक राजा उत्तानपाद एवं रानी सुनीति का पुत्र था। ये आपका ध्रुव है। और इसके जो मम्मी पापा थे वो राजा थे, रानी थे। एक तो था आपका उत्तनपाद, उत्तानपाद, और इसकी मम्मी का नाम क्या था? सुनीति नाम था। यह आपका ध्रुव है बालक। राजा के एक और पुत्र था। इस राजा के उत्तानपाद के एक और पुत्र था जिसका नाम था उत्तम। तो यह इसका पुत्र हो गया उत्तम। उत्तम उसकी दूसरी रानी सुरुचि का पुत्र था। तो इस राजा के एक रानी और थी, वो थी आपकी सुरुचि। एक तो हो गई सुनीति, एक हो गई सुरुचि। तो सुर, सुरुचि का पुत्र तो था उत्तम, और इस सुनीति का पुत्र, पुत्र था आपका ध्रुव है। तो ध्यान में रखेंगे, डायग्राम के द्वारा अच्छे से इसको समझ सकते हैं। और रानी सुरुचि राजा को क्या थी? अधिक प्रिय थी, इस कारण वह राजा पर अधिक अधिकार जताती थी। एक दिन राजा उत्तानपाद उत्तम को गोद में बिठाकर खिला रहे थे। उसी समय ध्रुव ने भी राजा की गोद में बैठना चाहा। राजा उत्तानपाद क्या कर रहे थे? अपने बेटे जो सुरुचि का पुत्र था, दूसरी रानी सुरुचि का पुत्र उत्तम था, उसको खिला रहे थे गोद में बैठा करके। उसी समय ध्रुव भी क्या है वहां पर आ गया और उसने भी क्या की, उत्तानपाद है अपने पापा के गोद में बैठने का प्रयास किया या कोशिश की, किंतु रानी सुरुचि को यह पसंद नहीं था। वह ध्रुव को गोद से उतार कर बोली, तुम्हें राजा की गोद, गोद में बैठने का कोई अधिकार नहीं है, क्योंकि तुम मेरी संतान नहीं थी, नहीं हो। तो आपको पता है इसमें लिखा गया है कि उत्तानपाद को जो दूसरी रानी थी सुरुचि, वो अधिक प्रिय लगती थी। उसका बेटा था उत्तम। ध्रुव ने भी क्या किया, प्रयास किया कि मैं भी अपने पापा की गोद में बैठूं, लेकिन सुरुचि ने क्या कर दिया, उसको मना कर दिया बिल्कुल ही। तुम्हें राजा की गोद में बैठने का अधिकार तभी मिल सकता है जब तुम भगवान नारायण की आराधना कर उनकी कृपा से मेरे गर्भ में आकर जन्म लो। तो उसकी जो दूसरी माता थी सुरुचि ध्रुव की, उसने ध्रुव को क्या कहा कि तुम इनकी गोद में तभी खेल सकते हो जब तुम मेरे गर्भ से पैदा हो, और वो भी किसके, भगवान नारायण की आराधना करके। आगे देखिए मित्रों, अच्छी कहानी है, इससे सीख मिलती है।
उसी समय बालक ध्रुव ने भगवान नारायण की आराधना की, आराधना का दृढ़ संकल्प लिया। तब माता सुनीति, जो उसके ध्रुव की सगी माँ थी, उसने क्या कहा एवं नारद जी ने बालक ध्रुव को समझाया कि वह अभी बच्चा है और सुरुचि की बातों पर ध्यान न देवे, लेकिन ध्रुव नहीं माना। ध्रुव ने लगभग छह माह तक भगवान नारायण की कठोर आराधना की। बालक की आराधना से प्रसन्न होकर भगवान नारायण प्रकट हुए। उन्होंने ध्रुव को आशीर्वाद दिया कि वह इस पृथ्वी पर महान और बुद्धिमान राजा बनेगा एवं मृत्यु के बाद ध्रुव तारे के रूप में अमर होगा। तो ध्रुव ने क्या किया, अपनी माता सुरुचि जो दूसरी माता थी उसके अनुसार कहे बातों के अनुसार उसने नारायण की आराधना का दृढ़ संकल्प किया और उसने लगभग छह माह तक नहीं तो उसने सुनीति अपनी माता की बात मानी, नहीं नारद जी की बात मानी, और उसने क्या किया, छह माह तक भगवान नारायण की कठोर आराधना की। तब भगवान नारायण खुद प्रकट हुए और उन्होंने क्या किया, ध्रुव को आशीर्वाद दिया कि वह बुद्धिमान राजा बनेगा और मृत्यु के बाद ध्रुव तारे के रूप में अमर होगा। माना जाता है कि उसी ध्रुव को ब्रह्मांड में सप्तऋषि मंडल के पास ध्रुव तारे के रूप में स्थान प्राप्त है, जो आज भी अपने स्थान पर क्या है, अटल है। तो इस प्रकार की ये ध्रुव तारे के बारे में ये कहानी है, अच्छे से समझ में आई होगी आपकी, ज़्यादा हार्ड नहीं है। तो देखिए आगे क्या दे रखा है, आओ करके देखें, कुछ बातें दे रखी हैं उनको भी देख लेते हैं। सूर्यास्त होने के बाद आसमान में तारों का अवलोकन करें, यानी उनके बारे में जानकारी प्राप्त कर सप्तऋषि मंडल की स्थिति का पता लगाइए। तो तारों का अवलोकन कीजिए, अच्छे से देखिए उनको, और वहाँ पर आपको सात तारे जो एक जगह दिखाई दें तो उनका अवलोकन, उनके बारे में जानकारी प्राप्त कीजिए। अपने परिवार के बड़े सदस्यों से तारों के बारे में पौराणिक किस्से कहानियाँ सुनिए और उन्हें अभ्यास पुस्तिका में लिखिए। तारों के समूह के अनुसार उनकी आकृति पहचान कर इन्हें नाम देने का प्रयास कीजिए। तो ये तो कोई इम्पोर्टेंट नहीं है आपके लिए इतना, जो परीक्षा की दृष्टि से कोई महत्वपूर्ण हो। आगे देखते हैं। अब देखिए मित्रों, ये आपके लिए महत्वपूर्ण है, खगोलीय पिंड। खगोलीय पिंड देखो किसे कहते हैं। आसमान में फैले तारे, उल्का, ग्रह, उपग्रह, धूमकेतु आदि, जिनमें हमारी पृथ्वी, सूर्य एवं चंद्रमा भी शामिल हैं, उनको क्या कहते हैं, खगोलीय पिंड कहते हैं। जैसे यह आपका खगोलीय पिंड हो गया, इसमें आपके तारे आ जाएंगे, जितने भी तारे हैं, और साथ में उल्काएं आ जाएंगी, ग्रह आ जाएंगे आपके, और इनके चारों ओर चक्कर लगाने वाले उपग्रह भी शामिल हो जाएंगे, धूमकेतु हो जाएगा आदि हमारी, और इनके अलावा आपकी पृथ्वी, सूर्य, चंद्रमा, ये सारे इसमें आ जाएंगे। तो इसको क्या कहेंगे आप, खगोलीय पिंड कहेंगे। ये इसकी परिभाषा बनती है खगोलीय पिंड की।
दूर स्थित तारे जो हमें बहुत सूक्ष्म रूप में दिखाई देते हैं, वे विशाल और अति गर्म गैसीय पिंड होते हैं। जो आपको रात्रि में आप तारों को देखते हैं मित्रों, ये हमसे काफ़ी दूर दिखाई देते हैं, लेकिन वास्तव में क्या है, वो सूक्ष्म नहीं है, बहुत बड़े हैं। ये तारे हाइड्रोजन एवं हीलियम के सह मिश्रण से बने होते हैं। ये आपकी हाइड्रोजन गैस और प्लस हीलियम, हीलियम गैस, इन दोनों की आपस में क्रिया के कारण या सह मिश्रण से बने हैं। ये अत्यधिक उष्मा और ऊर्जा विकसित या विकिरित करते हैं। जब इन दोनों की हाइड्रोजन और हीलियम गैसों के आपस में क्रिया होगी तो अनेक प्रकार की उष्मा निकलेगी और साथ में क्या है, ऊर्जा निकलेगी। और आप देखते भी होंगे सूर्य में हाइड्रोजन और हीलियम गैसें ही क्रियाएं करती हैं और आपके पास में क्या है, सूर्य का प्रकाश लगातार मिलता रहता है। हमारा सूर्य भी वास्तव में एक तारा ही है। तारों की तरह सभी खगोलीय पिंड गैसीय नहीं होते हैं। तो ये बात भी ध्यान में रखें मित्रों कि सभी पिंडों में गैसीय या गैस नहीं होती है, बल्कि कुछ पिंड सिर्फ ठोस पदार्थों से बने होते हैं, कुछ ठोस हैं, कुछ द्रव हैं, कुछ गैसीय पदार्थों से बने हैं। हमें आसमान में तारे बहुत सूक्ष्म एवं एक दूसरे के पास दिखाई देते हैं, परंतु वास्तव में ये क्या है, बहुत ही विशाल हैं, बहुत ही बड़े हैं। तारे बहुत ही सूक्ष्म हमें दिखाई देते हैं, लेकिन वास्तव में क्या है, बहुत बड़े हैं, एक दूसरे से बहुत ही दूर स्थित हैं। इनमें से कुछ की चमक बहुत तेज होती है और कुछ की बहुत ही कम। इसका कारण क्या है? कारण यह है कि कुछ पिंड स्वयं चमकदार हैं और कुछ दूसरे पिंड के प्रकाश से चमकते हैं। जैसे आपका सूर्य है तो उसमें सूर्य में क्या है, स्वयं का प्रकाश है। इसी प्रकार कुछ तारे हैं इनमें से, उनमें भी क्या होता है, स्वयं का प्रकाश होता है और कुछ है वो सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में चमकते हैं। सभी ग्रह एवं उपग्रह सूर्य के प्रकाश से चमकते हैं। आपके मन में ये बात जरूर आई होगी कि आसमान में रात्रि में चमकने वाली ये वस्तुएं दिन में दिखाई क्यों नहीं देती हैं। तो आप देखते होंगे कि रात में तो ये तारे जितने भी हैं सारे दिखाई देते हैं आपको, लेकिन ये ही तारे दिन में क्यों नहीं दिखाई देते हैं? तो इस प्रकार का सवाल आपके मन में भी उमड़ रहा होगा। तो आइए एक प्रयोग करके इसको समझते हैं कि आखिर ये दिन में तारे क्यों नहीं दिखाई देते हैं। तो देखिए, आओ करके देखते हैं। एक रंगीन कागज़ लेकर उसमें से सुई से छोटे-छोटे छेद करके उसे एक टॉर्च पर लपेटकर एक रबड़ लगाकर बांध देंगे। जैसे ये एक रंगीन कागज़ ले लिया, इसमें क्या करने हैं, सूक्ष्म सूक्ष्म आपको छोटे-छोटे छिद्र कर देने हैं। फिर आपकी एक टॉर्च लेंगे, ये आपकी टॉर्च है, इस पर एक रबड़ लगाकर इस कागज़ को, जो छिद्र युक्त कागज़ है उसको रबड़ की सहायता से इस बैटरी पर या टॉर्च पर आप बांध देंगे।
तत्पश्चात एक कमरे में जाकर दरवाजे, खिड़कियां व ट्यूबलाइट बंद कर देंगे। अब अंधेरे कमरे में टॉर्च को एक दीवार पर जलाएंगे तो आप दीवार पर प्रकाश के अनेक छोटे-छोटे बिंदुओं को देखेंगे। यह आपकी दीवार है तो इस पर बिंदुनुमा एक आपको प्रकाश दिखाई देगा, बिंदुओं के रूप में प्रकाश बिखरा हुआ दिखाई देगा, बिल्कुल वैसे ही जैसे रात के समय आसमान में तारे चमकते हैं। अब कमरे की ट्यूबलाइट को जला दें। अब शुरुआत में तो क्या किया आपने, जब बिल्कुल अंधेरा था उस समय आपने टॉर्च को जलाया तो इस पर दीवार पर आपको छोटे-छोटे बिंदुओं के रूप में प्रकाश दिखाई दे रहा था। लेकिन आपने बाद में क्या किया, यहाँ पर जो टॉर्च बल्ब लगे हुए हैं, आपके ट्यूबलाइट लगी हुई हैं, उनको जला दिया। तब देखते हैं आप कि यहाँ पर आपको जो रोशनी दिखाई दे रही थी बिंदुओं के रूप में, वो आपको अब नहीं दिखाई दे रही है, अर्थात अदृश्य हो गई है। वो प्रकाश के सभी बिंदु लगभग अदृश्य हो गए हैं। ठीक इसी तरह सूर्य के उदय होने पर अन्य तारे अदृश्य हो जाते हैं, अर्थात पृथ्वी के निकट होने के कारण सूर्य की रोशनी अन्य तारों से अधिक है, इसलिए हमें दिन में अन्य तारे दिखाई नहीं देते हैं। जब आप इस टॉर्च को जलाते हैं मित्रों, कागज़ लगी हुई टॉर्च को जब जलाया जाता है दीवार पर, तो आप देखते हैं जब रोशनी नहीं होती है तब तो आपको क्या है, ये तारे दिखाई देते हैं या सूक्ष्म छिद्रों से निकला हुआ प्रकाश बिंदुओं के रूप में आपको दिखाई देता है। लेकिन जब आप टॉर्च जो आपकी ट्यूबलाइट लगी है कमरे में उसको जलाते हैं तो ये प्रकाश जो सूक्ष्म छिद्रों के सूक्ष्म छिद्रों में से निकलता है वो आपको नहीं दिखाई देता है। कारण इसका क्या है, जो ट्यूबलाइट का प्रकाश है उसकी पावर बैटरी से निकले हुए सूक्ष्म छिद्रों से प्रकाश है की अपेक्षा क्या है, ज़्यादा है। तो ज़्यादा प्रकाश के कारण ये जो प्रकाश निकल रहा है यह आपको दिखाई नहीं देता है। इसी प्रकार से दिन में क्या होता है, दिन में जब सूर्य का प्रकाश है, दिन में जब सूर्य के प्रकाश की रोशनी ज़्यादा होती है तो ये सूर्य आपको पता है पृथ्वी के क्या है, काफ़ी नज़दीक है। तो जितने भी तारे आसमान में हैं वो स्थिर अवस्था में हैं, लेकिन फिर भी उनके प्रकाश, प्रकाश कम होने के कारण आपको सूर्य का प्रकाश ही सिर्फ दिखाई देता है, बाकी ये तारे अदृश्य हो जाते हैं। तो ये समझाया गया है इसमें, जबकि सभी तारे अपनी जगह पर ही होते हैं। नेक्स्ट टॉपिक देखो आपका ब्रह्मांड है। ब्रह्मांड के बारे में जानते हैं, यूनिवर्स। समस्त आकाशीय या खगोलीय पिंड अनंत आसमान में बिखरे हुए प्रतीत होते हैं। जितने भी खगोलीय पिंड है, खगोलीय पिंड हमने समझ लिया, खगोलीय पिंड किसको कहा हमने, जितने भी तारा हैं, तारे हैं, उल्का है, उपग्रह हैं या ग्रह हैं, पृथ्वी, सूर्य, चंद्रमा, ये सारे क्या हैं, खगोलीय पिंड के अंतर्गत आते हैं। और ये खगोलीय पिंड क्या है, अनंत आसमान में आपके बिखरे हुए हैं, ऐसा आपको लगता है, प्रतीत होते हैं। इस असीम आसमान को क्या कहा जाता है, ये जो आसमान है आपका, यह आसमान ही क्या कहलाता है आपका, स्पेस कहलाता है मित्रों। इसको क्या कहते हैं, स्पेस कहते हैं।
तो देखिए, अंतरिक्ष का विस्तार असीमित है, यानी जिसकी कोई सीमा नहीं है, इस स्पेस की कोई सीमा नहीं है मित्रों, इसी में हमारा ब्रह्मांड भी है। अंतरिक्ष के अनंत फैलाव में खगोलीय पिंडों के असंख्य समूह हैं। खगोलीय पिंड हमने जैसे तारे, ग्रह, उपग्रह जितने भी देखे हैं मित्रों, इन खगोलीय पिंडों का भी अनेक समूह है। ये तो सिर्फ एक अपने पृथ्वी के आसपास के जो खगोलीय पिंड हैं उनको हमने देख लिया, लेकिन इस प्रकार के खगोलीय पिंड बहुत सारे हैं जिनकी गिनती करना भी असंभव है। विभिन्न तारों एवं उनके अवशेषों, तारों के मध्य गैसों और धूल कणों का ऐसा जमाव जो गुरुत्वाकर्षण के, आगे देखते हैं इसमें, कारण एक दूसरे से बंधा है, उसे क्या कहते हैं? आकाश गंगा कहते हैं। तो ये सारे जितने भी खगोलीय पिंड हैं आपस में मिले हुए हैं, इनको संयुक्त रूप से क्या कहा गया? आपके आकाश गंगा कहा जाता है, जो लाखों प्रकाश वर्ष की लंबाई चौड़ाई में फैली है। इन्हीं अनगिनत आकाश गंगाओं के समूह को ब्रह्मांड कहते हैं। ये जितनी भी आकाश गंगाएं तारों के समूह हैं आसमान में फैले हुए हैं, और इन अनगिनत आकाश गंगाओं के समूह को क्या कहते हैं? ये जैसे एक समूह ये आकाश गंगा का बन गया, दूसरा ये बहुत सारे तारे समूह में हो गए आपके, और आकाश गंगा का निर्माण हो गया। इस प्रकार से ये बहुत सारी आकाश गंगाएं जब आपस में मिल जाएंगी तो इसको क्या कहेंगे? ब्रह्मांड कहेंगे। जैसा कि हम सभी जानते हैं, तारों के छोटे समूह को नक्षत्र मंडल कहते हैं, और लाखों नक्षत्र मंडल या तारक मध्य गैसों धूल कणों से आकाश गंगा का निर्माण होता है। ये नक्षत्र मंडल बहुत सारे आपके मिल जाएंगे या गैस धूल कण आदि सारे मिल जाएंगे तो आकाश गंगा या गैलेक्सी का आपका निर्माण हो जाएगा। विभिन्न नक्षत्र मंडलों के अंदर तारकीय मंडल स्थित हैं, जैसे हमारा सौर मंडल। क्या आप जानते हैं प्रकाश वर्ष दूरी का मापक है? तो आपसे क्वेश्चन पूछ लिया जाता है दूरी को मापने के लिए या ज़्यादा अधिक दूरी को मापने के लिए किसका उपयोग किया जाता है, तो वहाँ पर मित्रों आपका आएगा प्रकाश वर्ष। नहीं तो दूरी को आप किलोमीटर में भी मापते हैं, मीटर में भी माप लेते हैं, सेंटीमीटर में भी माप लेते हैं, लेकिन जो अधिक दूरी होगी उसको किस में मापेंगे आप? प्रकाश वर्ष में मापेंगे। इसका उपयोग खगोलीय पिंडों के बीच की दूरी मापने के लिए किया जाता है। तो खगोलीय पिंडों की बात की जाए जो अधिक दूरी होती है जिनके बीच में, तो उसको मापने के लिए किसका उपयोग करेंगे? प्रकाश वर्ष, जो दूरी का मापक है। एक वर्ष की अवधि में प्रकाश तीन लाख किलोमीटर प्रति सेकंड की गति से जितनी दूरी तक जा सकता है, तो ये भी याद रखेंगे, एक वर्ष की अवधि में प्रकाश तीन लाख किलोमीटर प्रति सेकंड, यानी एक सेकंड में कितनी किलोमीटर की दूरी तय करेगा? तीन लाख किलोमीटर की दूरी। उसी दूरी को क्या कहते हैं? एक प्रकाश वर्ष कहा जाता है। तो यहाँ पर ये परिभाषा बनती है कि प्रकाश वर्ष किसे, किसे कहते हैं।
तो आपको ध्यान में रखना है, एक वर्ष की अवधि में प्रकाश तीन लाख किलोमीटर प्रति सेकंड की गति से जितनी दूरी तय कर सकता है उस दूरी को क्या कहते हैं? प्रकाश वर्ष कहते हैं। इस प्रकार प्रकाश एक वर्ष में लगभग पिचानवे खरब किलोमीटर की दूरी तय करता है। ये एक वर्ष की बात होगी, एक वर्ष में कितनी? पिचानवे खरब किलोमीटर, लगभग पिचानवे खरब किलोमीटर की दूरी तय करता है मित्रों। ये सिर्फ आइडियाज लगाए गए हैं, लेकिन आपको इसको ध्यान में रखना है। एक प्रकाश वर्ष में या सॉरी एक वर्ष में कितने प्रकाश वर्ष दूरी तय की जाती है? पिचानवे खरब किलोमीटर की दूरी तय की जाती है। अतः यह दूरी एक प्रकाश वर्ष से कहलाती है। तो प्रकाश वर्ष की परिभाषा आपको ध्यान में रखनी है। ये प्रकाश वर्ष की परिभाषा है, इसको ध्यान में रखेंगे आप, लिख लेंगे कॉपी में। एक वर्ष की अवधि में प्रकाश तीन लाख किलोमीटर प्रति सेकंड की गति से जितनी दूरी तय कर सकता है उसी दूरी को क्या कहते हैं? एक प्रकाश वर्ष कहा जाता है। नेक्स्ट देखें मित्रों, इसमें नेक्स्ट दे रखा है आपका ब्रह्मांड की उत्पत्ति कैसे हुई। ब्रह्मांड मानव के लिए सदा से ही जिज्ञासा का कारण रहा है। जिज्ञासा यानी जानने की इच्छा। ब्रह्मांड की उत्पत्ति के संबंध में भी काफी रोचक किस्से प्रचलित हैं, किंतु वर्तमान समय में ब्रह्मांड की उत्पत्ति संबंधी सर्वमान्य सिद्धांत बिग बैंग है। बिग बैंग थ्योरी ब्रह्मांड की उत्पत्ति से संबंधित है। जो सर्वमान्य सिद्धांत है वो कौन सा आपका? बिग बैंग। इस सिद्धांत के अनुसार आज से तेरह पॉइंट सात अरब वर्ष पहले एक वृहद प्रभावशाली विस्फोट हुआ था, जिसे ही मित्रों क्या कहा गया? बिग बैंग कहा गया। कितने वर्ष पहले? तेरह पॉइंट सात अरब वर्ष पहले क्या हुआ? एक विस्फोट हुआ था जिसे क्या कहा? बिग बैंग कहा। विस्फोट के बाद ब्रह्मांड और खगोलीय पिंडों की उत्पत्ति हुई और तब से इसका विस्तार लगातार हो रहा है। ब्रह्मांड अनेकानेक आकाशगंगाओं से मिलकर बना है। पृथ्वी सहित सौर परिवार मंदाकिनी या ऐरावत पथ नामक आकाशगंगा में स्थित है। तो ये मित्रों यहाँ पर इम्पोर्टेंट बन जाता है आपके लिए। पृथ्वी सहित जितने भी सौर परिवार हैं, सौर परिवार जिनमें सूर्य उपस्थित हो, वो सौर परिवार मंदाकिनी या ऐरावत पथ नामक आकाशगंगा में स्थित है। तो पृथ्वी सहित सौर परिवार किस आकाशगंगा में स्थित हैं, ये क्वेश्चन बनता है। तो आपका आंसर होगा मंदाकिनी या ऐरावत पथ में। आगे देखो मित्रों, इसमें ये बिग बैंग की घटना है। देखो किस प्रकार से विस्फोट हुआ और अनेक खगोलीय पिंड ब्रह्मांड की उत्पत्ति हुई, ये देख सकते हैं डायग्राम में। प्राचीन समय में भारत में इसकी परिकल्पना आसमान में प्रकाश की नदी से की गई थी, इसलिए इसका नाम क्या पड़ा? आकाश गंगा पड़ा। नदी, नदी से गंगा हो गई और आकाश में स्थित है, इसलिए आकाश गंगा इसका नाम है पड़ा। आकाश में बहने वाली नदी अर्थात क्या कहेंगे इसको? आकाश गंगा को क्या कहेंगे? आकाश में बहने वाली नदी। ऐरावत पथ के अतिरिक्त अन्य कई बड़ी प्रमुख आकाश गंगाएं हैं। तारों के समूह से ही आकाश गंगाओं का निर्माण होता है। अनेक तारों का जो समूह है वो मिल जाने से किसका निर्माण होता है मित्रों? आकाश गंगाओं का निर्माण होता है।
नेक्स्ट देखो इसमें ये आकाशगंगा दिखा रखी है, देखो डायग्राम में आप देख सकते हैं इस प्रकार से। यह अनेक तारों का समूह है। थोड़ा सा क्या है, इसका प्रकाश अधिक दिखाई देता है, ऐसे लगते हैं जैसे एक बहुत बड़ा समूह हो तारों का। इसको ही क्या कहते हैं, आकाशगंगा। हमारी पृथ्वी का सबसे निकटतम तारा अगर बात करें तो वो है आपका सूर्य, जो पृथ्वी से लगभग 15 करोड़ किलोमीटर दूर है। कितनी दूरी है इसकी पृथ्वी से? 15 करोड़ किलोमीटर। तो ये भी ध्यान में रखेंगे। और सबसे निकटतम तारा कौन सा है? सूर्य। अन्य तारों की रोशनी एवं चमक भी लगभग सूर्य के समान ही होती है, लेकिन वे सूर्य से अधिक दूर होने के कारण हमें अत्यंत छोटे दिखाई देते हैं। तो जो तारों की रोशनी है मित्रों, जितने भी तारे आपको आसमान में दिखाई दे रहे हैं वो भी क्या है, सूर्य के समान ही होते हैं, लेकिन वे सूर्य से अधिक दूर होने के कारण हमें काफ़ी छोटे प्रतीत होते हैं। इन सब के अतिरिक्त एक विशेष आकृति वाला तारा जो हमें हमेशा दिखाई नहीं देता, वह तारा काफ़ी आकर्षक एवं निराला है। इसका नाम है पुच्छल तारा या धूमकेतु, जो हमेशा दिखाई नहीं देता है मित्रों, लेकिन कुछ समय के अंतराल पर हमें पृथ्वी पर, पृथ्वी से हम देख सकते हैं उसको। इनकी रचना बर्फ, धूल, चोटी, छोटी चट्टानों और गैसीय पदार्थों से हुई है। इसकी गति बहुत तेज होने के कारण गैसीय पदार्थ है पूंछ की तरह संरचना बना लेते हैं। इस प्रकार से पूंछ को आपने देखा होगा, ये जैसे इस, इस प्रकार से, इस प्रकार से ये संरचना बना लेते हैं मित्रों। ये आपके क्या हैं, पुच्छल तारा या धूमकेतु जिनको बोला जाता है। पूंछ की तरह इनकी आकृति बन जाती है, ऊपर से इस प्रकार से और नीचे से इस प्रकार से फैले हुए। आगे देखिए डायग्राम में दिखा भी रखा है। इनकी गति बहुत तेज होने के कारण गैसीय पदार्थ पूंछ की तरह संरचना बना लेते हैं। इसी कारण इन्हें क्या कहते हैं, पुच्छल तारा या पूंछ वाला तारा भी कहा जाता है। तो ये देखिए पूंछ की तरह आकृति इसकी बनी हुई है, आगे से कम फैला हुआ और पीछे की तरफ गति के कारण ये इसके जो कण हैं गैसों के, ये लगातार फैलते रहते हैं और लंबाई में आपको इस प्रकार से नजर आते हैं। इसको क्या बोला जाता है, धूमकेतु बोला जाता है। धूमकेतु का सिर हमेशा सूर्य की तरफ एवं पूंछ विपरीत दिशा में रहती है। ये जो सिर वाला भाग है ये किसकी तरफ रहेगा मित्रों, ये रहेगा आपका सूर्य की तरफ। किसकी तरफ रहेगा, सूर्य की तरफ। ये सूर्य के चारों ओर एक निश्चित पथ पर परिक्रमा करते हैं, चारों ओर एक निश्चित परिक्रमा यानी चारों ओर चक्कर लगाते रहते हैं। कभी वे सूर्य के निकट आते हैं और कभी बहुत दूर ही चले जाते हैं। यह स्थिति एक निश्चित अवधि के बाद होती है, तब उन्हें साफ देखा जा सकता है। सबसे चर्चित पुच्छल तारा आपका हेली है। हेली धूमकेतु की ये स्ट्रक्चर आपको दिखाई दे रही है।
और सबसे प्रचलित या चर्चित है वो कौन सा पुच्छल तारा है आपका? हेली धूमकेतु। पुच्छल तारा आपके समझ में आ गया होगा, जिसके पूंछ जैसी इस प्रकार से आकृति बनी हुई हो, अनेक प्रकार के इसमें गैस होती है, धूल होती है, बर्फ होती है, जो प्रति छिहत्तर वर्ष बाद दिखाई देता है। तो मित्रों ये जो हेली धूमकेतु है ये प्रत्येक छिहत्तर वर्ष के बाद में आपको पृथ्वी से देखने को मिलता है। इसे उन्नीस सौ छियासी में देखा गया था, पहले किसमें? उन्नीस सौ छियासी में। और आगामी कब देखा जाएगा इसको? दो हज़ार बासठ में ये पुनः आपको दिखाई देगा। तो प्रत्येक छिहत्तर वर्ष के बाद में तो क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, हेली धूमकेतु कितने वर्षों के बाद में दिखाई देता है? तो छिहत्तर वर्षों के बाद में। पहले, पहले कब दिखाई दिया? तो इसमें चार सन आपको दे दी जा सकती हैं, उनमें से आपको देखना है तो उन्नीस सौ छियासी राइट होगा। अब आगामी के बारे में भी पूछ सकते हैं, तो उन्नीस सौ छियासी में आपको छिहत्तर जोड़ देने हैं, टोटल क्या आएगा आपका? दो, दो हज़ार बासठ आ जाएगा। तो इस प्रकार से इन क्वेश्चनों के जवाब आप दे पाएंगे। नेक्स्ट देखो इसमें, आओ करके देखें। आइए ब्रह्मांड के विस्तार और आकाश गंगाओं के बीच बढ़ती दूरी को समझने के लिए एक प्रयोग करते हैं। एक गुब्बारा लेकर उस पर दो या दो से अधिक निशान लगाएं। ये गुब्बारा ले लिया, यहाँ पर निशान लगा दिया आपने, यहाँ पर निशान लगा दिया। तत्पश्चात उस गुब्बारे को फुलाएंगे। जैसे ये गुब्बारा फूलेगा, बड़ा होगा, तो ये निशान यहाँ पर आ गया, ये यहाँ पर आ गया। हम देखेंगे कि गुब्बारे पर लगे निशान एक दूसरे से दूर जा रहे हैं। पहले देखो ये दूरी इतनी थी, अब ये दूरी कितनी हो गई, इतनी हो गई मित्रों। ठीक इसी तरह आकाश गंगाएं भी एक दूसरे से दूर जा रही हैं। तो आकाश गंगाओं के बारे में या ब्रह्मांड के विस्तार के बारे में इस प्रकार से आप एक गुब्बारे का उदाहरण लेकर के समझ सकते हैं कि जब एक गुब्बारे के शुरुआत में फुलाया हुआ नहीं है तब अपन ने निशान किए, तब इनके बीच में दूरी क्या थी, कम थी। लेकिन ज्यों ही इसको फुलाएंगे तो इन जो भी निशान किए गए अपने द्वारा उनके बीच की दूरी क्या हो गई, बढ़ गई। इसी तरह से हमारी आकाश गंगाएं और ब्रह्मांड का लगातार विस्तार हो रहा है। नेक्स्ट देखो इसमें शब्दावली दे रखी है, छोटे छोटे चैप्टर हैं मित्रों, आसानी से अपन कवर कर लेंगे, लगातार बने रहें। ये कुछ शब्दावली दे रखी है, इनके अर्थ आपको पता होने चाहिए जिससे पाठ अच्छे से आपके समझ में आ सके। पौराणिक का मतलब होता है प्राचीन या पुराना। अनंत का मतलब होता है जिसका कोई भी अंत न हो। ब्रह्मांड का मतलब होता है असंख्य आकाश गंगाओं का समूह है। आकाश गंगाओं में आपके क्या होते हैं, बहुत सारे तारे होते हैं, उनसे मिलकर आपकी क्या बनती है, आकाश गंगा बनती है। और बहुत सारी आकाश गंगाएं जब आपस में मिल जाएंगी मित्रों, तो इन आकाश गंगाओं के समूह को ही हम क्या कह देंगे, ब्रह्मांड कह देंगे। सप्त ऋषि मंडल देखो, सात तारों का समूह जो हमने इस प्रकार से तारे लिए थे, ये सात तारे इन तारों के समूह को ही क्या कहते हैं? सात तारों के समूह को क्या कहा गया? सप्तऋषि मंडल कहा गया। खगोलीय पिंड देखो, आकाश में पाए जाने वाले ग्रह, तारे, उपग्रह आदि। इसमें देखो ये ग्रह, ये तारे आ गए आपके, इसी में आपके ग्रह आ गए, इसी में इसके चारों ओर चक्कर लगाने वाले उपग्रह आ गए, इसी में आपके धूमकेतु आ गए। तो ये सारे सूर्य, पृथ्वी इसके अंदर ही समाहित हो गए। तो इसको अपन क्या कहेंगे? खगोलीय पिंड कहेंगे। अब नेक्स्ट देखो उपग्रह, ग्रह का चक्कर लगाने वाला, जैसे ये ग्रह आपका पृथ्वी, इसके चारों ओर चंद्रमा चक्कर लगा रहा है, इसके चारों ओर चंद्रमा चक्कर लगा रहा है, तो चंद्रमा तो क्या हो गया आपका उपग्रह हो गया, और ग्रह क्या हो गया? पृथ्वी हो गई। तो इसी प्रकार के अनेक उपग्रह अनेक पिंडों या ग्रह के चारों ओर चक्कर लगाते रहते हैं, तो इनको क्या कहेंगे हमें? उपग्रह कहेंगे। ग्रह के चारों ओर चक्कर लगाने वाले उपग्रह। नक्षत्र मंडल देखो, तारों का समूह है, बहुत सारे तारों के समूह को क्या कहेंगे? नक्षत्र मंडल या तारा मंडल इनको हमें कह सकते हैं। अब देखते हैं मित्रों इसके कुछ अभ्यास क्वेश्चन। अच्छे से अगर आपने चैप्टर को पढ़ लिया है तो इन क्वेश्चनों के जवाब आप आसानी से दे पाएंगे। तो देखिए मित्रों, ये कुछ अभ्यास क्वेश्चन दे रखे हैं। सही विकल्प को चुनिए। तारे चमकते हैं स्वयं के प्रकाश से, दूसरे के प्रकाश से, चंद्रमा के प्रकाश से या ग्रहों के प्रकाश से। तो तारे चमकते हैं स्वयं के प्रकाश से, दूसरे के प्रकाश से, चंद्रमा के प्रकाश से या ग्रहों के प्रकाश से। किससे चमकते हैं मित्रों तारे? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा मित्रों आपका? स्वयं के प्रकाश से। जैसे सूर्य है आपका, सूर्य भी क्या है? तारा ही तो है। और तारे किसके प्रकाश से चमकते हैं? स्वयं के प्रकाश से चमकते हैं। ध्रुव तारे द्वारा दिशा निर्धारित होती है। तो यह आपको अच्छे से मैंने चैप्टर के अंदर बताया था कि ध्रुव तारे के द्वारा कौन सी दिशा का निर्धारण किया जाता है। तो आपका उत्तर क्या होगा? उत्तर दिशा। उत्तर दिशा का निर्धारण किस तारे के द्वारा किया जाता है? ध्रुव तारे के द्वारा। तो राइट आंसर आपका हो जाएगा के ऑप्शन। नेक्स्ट देखो, नीचे कुछ आकाशीय पिंड दिए गए हैं, उनकी विशेषताओं को सुमेलित कीजिए। यह आकाशीय पिंड हैं आपके, ये विशेषताएं दे रखी हैं। तो देखिए कौन कौन से आकाशीय पिंड हैं। सूर्य, धूमकेतु, पृथ्वी, ब्रह्मांड और आकाशगंगा। सूर्य क्या है मित्रों? सूर्य आपका तारा है। सूर्य क्या है? एक तारा है। धूमकेतु, धूमकेतु क्या होंगे? किसे कहेंगे धूमकेतु? पाठ को आपने अच्छे से पढ़ा है तो इनके जवाब आप सोच सकते हैं। धूमकेतु आपका होगा पूंछ वाला तारा। पूंछ वाले तो तारे को हमने क्या बोला था? धूमकेतु बोला था। और पृथ्वी आपका क्या है? ग्रह है। पृथ्वी क्या है? ग्रह है। ब्रह्मांड, ब्रह्मांड क्या होगा?
लाखों आकाश गंगाओं का विशाल समूह है। लाखों आकाश गंगाओं का विशाल समूह क्या कहता है, कहलाता है? ब्रह्मांड कहलाता है। और लाखों तारों का विशाल समूह है, बहुत सारे तारे, इनका विशाल समूह बन जाए तो इनको क्या कहेंगे? आकाश गंगा कहेंगे। तो इसमें आपका क्या जाएगा? लाखों तारों का विशाल समूह है। तो इस प्रकार से इनका मिलान कर सकते हैं। सूर्य आपका तारा हो गया, धूमकेतु आपका पूंछ वाला तारा हो गया, पृथ्वी आपका ग्रह हो गया, ब्रह्मांड लाखों आकाश गंगाओं का विशाल समूह है और आकाश गंगा आपका लाखों तारों का विशाल समूह है। नेक्स्ट देखते हैं इसमें। नेक्स्ट देखो तीसरा, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। तो ये रिक्त स्थान दे रखे हैं चार, इनको देखते हैं। भारत में आसमान में दिखने वाले सात तारों के समूह को किस नाम से जाना जाता है? तो भारत में आसमान में दिखने वाले सात तारों के समूह को क्या कहते हैं? सप्तऋषि मंडल। क्या कहते हैं मित्रों? सप्तऋषि मंडल, सप्तऋषि मंडल। तो याद रखेंगे इसको सप्तऋषि मंडल के नाम से जाना जाता है। सभी ग्रह एवं उपग्रह खालिस्तान के प्रकाश से चमकते हैं। सभी ग्रह एवं उपग्रह किसके प्रकाश से? तो राइट आंसर आपका हो जाएगा सूर्य के प्रकाश से चमकते हैं। हमारी पृथ्वी का सबसे निकटतम तारा कौन सा है? तो वो भी आपका कौन सा हो जाएगा? सूर्य हो जाएगा। इसमें भी सूर्य आएगा, इसमें भी सूर्य आएगा। विभिन्न नक्षत्र मंडलों के अंदर स्थित है। विभिन्न नक्षत्र मंडलों के अंदर क्या स्थित है? तो इस, तो ये देख सकते हैं मित्रों, आपने पाठ के अंदर पढ़ा कि विभिन्न नक्षत्र मंडलों के अंदर क्या है? तारकीय मंडल स्थित है। तो उसका आंसर क्या हो जाएगा? तारकीय मंडल। तो ये थे मित्रों कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन और आपका चैप्टर हमारा ब्रह्मांड है। तो सामाजिक विज्ञान का पहला चैप्टर आपका कंप्लीट होता है यहाँ पर। आपको अच्छा लगे तो कमेंट ज़रूर करना और भी अच्छे से पढ़ने का प्रयास करेंगे। आगे आने वाले जितने भी चैप्टर हैं अच्छे से अध्ययन करेंगे उनका, और एक दो चैप्टर रोज़ के आपके अपलोड कर दिए जाएंगे। साथ बने रहें मित्रों। आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, जिससे आने वाले प्रत्येक वीडियो के नोटिफिकेशन आपको लगातार मिलते रहें और आप हमारे चैनल से लाभ प्राप्त कर सकें। आज के लिए बस इतना ही। कल फिर मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए Jai hind jai Bharat.